दोस्तों ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसलिए इसे पूरा देखेगा दोस्तों अगर आपके पास कोई जियो का सिम है जिसमें कोई भी रिचार्ज नहीं है यानि कि वो बंद पड़ा रखा हुआ है तो हो सकता है उसमें आपको मिला हो एक क्यावन दिनों के ल दोस्तों ये मैंने अपना मोबाल ओपन कर लिया है जहां से मैंने करेट कर लख है अपने सारे सिम तो सबसे पहले यह देख लिए मेरा मेन सिम जिसमें पढ़ा हुआ 399 का पैक और मिलता है मुझे रोजका 1GB का डाटा और यह मैंने ओपन किया अपना दूसरा सिम जिसमें कोई भी रिचार्ज नहीं पढ़ा हुआ है आप लोग उपार देख सकते हैं इसमें कोई भी रिचार् प्राइम मेंबर सिफ हैं और कोई भी रिचार्ज नहीं है और यह सिम बहुत दिनों से बंद पढ़ा था लेकिन फिर भी मुझे मिल रहा है कई दिनों से आप लोग देख सकते हैं 12 को मिला 13 को मिला 14 को मिला आप यूजर्स देख कर सकते हैं कि मुझे वाख़ाई में 3-4 दि चार्ज मिल रहा है 2 GB डाटा मिल रहा है अब मैं आपको ऐसा ही दूसरा सिम भी दिखा देता हूँ यह में दूसरा सिम दूसरे नंबर का त्व आप लोग इसमें भी आप लोग देख सकते हैं कि इसमें भी मुझे मिला हुआ है 2 GB डाटा क्योंकि मैंने बाब में पता चला इसलिए मैंने इस sim में केवल एक दिन यूज कर पाया, आप लोग देख सकते हैं, इसमें मैंने एक दिन यूज किया है, 14 तारिक को 2GB डाटा, और मुझे आज भी इसमें मिला हुआ है 2GB डाटा, आप लोग खुछ सामने स्क्रीन पर देख सकते हैं, वही जियो cricket pack के नाम से, अ वापस रिनी हो जाता है, वापस चलने लगता है, तो दोस्तों जाए अपने पुराने sim निकाले और चेक करिया, और हमें comment में बताएए, कि आपको भी मिला है 2GB डाटा, cricket pack के नाम से, तो दोस्तों अगर आपके भी किसी बंद sim में ऐसारी डाटा मिल रहा है, तो इस वीडि रोज का आप कितने दूनों के लिए मिलेगा ये मुझे भी नहीं पता लेकिन जब तक मिल रहा है इसका फाइदा उठाएए, और वीडियो शेयर करने के साथ साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, अगर सब्सक्राइब कर लिया तो बगल में बनने वाले बेल आइकन को भी दबा दीजेगा, तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, थैंक्स फर वाचिन